नमस्कार, मैं हूं Aakarshan Uppal और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं IBN24 के स्टूडियो से। और मैं आपको आज एक बड़ी अहम और महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूं, खासकर उन लोगों के लिए जो लगातार बैंक के अंदर जो उनकी किस्तें लग रही हैं। मैं आपको ब-, ब-, बता दूं कि लॉकडाउन के दौरान जितने भी लोगों ने बैंक के अंदर इंस्टॉलमेंट्स बनवाई थी, एनबीएफसी कंपनी जिनमें बजाज फाइनेंस, आईडीएफसी और इस तरह की तमाम जैसे मुथूट कंपनी है, जो जितनी भी ये कंपनीज हैं, लगातार शिकायतें आ रही हैं कि ऐसी कंपनियां लगातार लोगों के एक से ज़्यादा बार चेक ECS के माध्यम से, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम जो हस्ताक्षर करवा लेते हैं उसके बाद बैंक में प्रेजेंट की जाती हैं, ECS के माध्यम से लगातार लोगों के एक किस्म से बाउंस चार्ज लगाया जा रहा है। बैंक भी इसे चा-, अ, बाउंस चार्ज के नाम पर चार्ज करता है और जो एनबीएफसी कंपनी होती है वो भी चार्ज करती है। बजाज फाइनेंस के हमने आपको ऐसे अनगिनत मामले दिखाए जिसमें लोगों के एक ही दिन में कई कई बार पैसे काट लिए गए, एक ही महीने में कई कई बार उनके जो ECS है वो लगाई गई सिर्फ इंस्टॉलमेंट के नाम पर, जो कि कानूनी रूप से ठीक है या गलत है। इस पर बात करने के लिए आज जो Karnal के अधिवक्ता हैं राजीव शर्मा, वो हमारे साथ जुड़ने जा रहे हैं, जो इसके ऊपर एक स्टडी कर चुके हैं, जिन्हें हमने कहा था कि आप इस मामले में लोगों तक जानकारी पहुंचाइए कि आखिर ये जितना भी सिस्टम चल रहा है, एक किस्म से ये नेक्सस है बैंक्स का और उन कंपनीज का जिनसे लोग फाइनेंस करवाते हैं और लगातार लोगों को हज़ारों रुपए महीने का चार्ज बाउंस के नाम पर देना पड़ रहा है, जो कि लोग देने की बिल्कुल कैपेसिटी में नहीं है। भला जिनके पास इंस्टॉलमेंट देने के लिए पैसे नहीं है वो बाउंस के नाम पर हज़ारों रुपए कैसे देंगे? तो जुड़ते हैं अधिवक्ता राजीव शर्मा जी के साथ। राजीव जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है IBN24 पर। सबसे पहले मैं चाहूँगा सर, जो ECS है, ECS के नाम पर लोग ठगे जा रहे हैं लगातार, ECS के नाम पर लोगों से हज़ारों रुपए की वसूली की जा रही है, उनका सिबिल खराब किया जा रहा है, क्या कुछ आप लोगों को बताना चाहेंगे कि जो ये सिस्टम बनाया गया है कानूनी रूप से ये कितना सही है या लोगों को दिन दिहाड़े लूटा जा रहा है?
सर, ECS जो है 2011 में आरबीआई के द्वारा लगाया गया था ताकि ये क्लियरिंग को मजबूत बनाया जाए। क्लियरिंग सिस्टम जो है ये इक्विवेलेंट टू चेक्स हैं। चाहे मॉनिटरिंग सिस्टम दुरुस्त करने के लिए ECS को लाया गया था, जिसमें बैंक और कस्टमर केवल एक फॉर्म के द्वारा ही विदाउट चेक बार बार ताकि चेक ना लगाने पड़े बैंक्स में,
यानी वो चेक के इज इक्वल टू ही काम करता है।
हाँ, चेक के इज इक्वल टू ही काम करता है ECS।
जी।
आप ECS एक बार लगा सकते हैं, जब एक बार लगा दिया और वो बाउंस हो गया तो कंपनीज जो है नोटिस देती हैं कस्टमर को कि आपका चेक रिटर्न नोटिस होगा या वर्बल नोटिस होगा।
हम्म। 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 रिटर्न नोटिस होगा ये। हम्म।
कि आप कस्टमर को इंटीमेट करेंगे कि आपकी जो ECS है या इंस्टॉलमेंट है वो बाउंस हो गई है और उस बाउंस के एवज में वो पैसे जमा कराएं, वो कैश जमा कराएं या ECS को दोबारा लगवाएं।
हम्म। हम्म।
आफ्टर इंस्ट्रक्शंस ही ECS दोबारा लग सकती हैं। कंटिन्यू कोई भी बैंक अपने आप ECS नहीं लगा सकता।
सर, जो एनबीएफसी कंपनीज है सबसे ज़्यादा उनमें दिक्कत है। हमने बजाज Finance के कई मामले सामने रखे, आपने भी वो सुने होंगे, जिसके बाद आपने हमसे संपर्क किया कि ऐसा तो कानूनी रूप से ही पूरी तरह से गलत है। एक व्यक्ति के चेक बाउंस के नाम पर सत्तावन हज़ार रुपये बैंक ने काट ली, कितना जस्टिफाइड है? क्या कानूनी रूप से ऐसे व्यक्तियों को कोई प्रोटेक्शन नहीं है? क्या वो कहीं नहीं जा सकते लीगली?
नहीं, उनको प्रोटेक्शन है, वो कस्टमर हैं जिन्होंने किसी भी Finance कम्पनी की सर्विस अवेल की है, वो कस्टमर प्रोटेक्शन एक्ट में आते हैं और उनको कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के को जो हमारी फॉर्म है उसमें कंप्लेंट दाखिल कर सकते हैं, उसमें उनको न्याय भी मिलेगा और उनको कंपनसेशन भी मिलेगा।
दोनों चीज़ें मिलेंगी और जो पैसा कट चुका है वो भी मिल सकता है,
बिल्कुल, दोनों। हाँ बिल्कुल, आ, जो भी उनका पैसा कटा है कोर्ट उनको वो भी वापस दिला सकते हैं, उसके एवज में उनको कंपनसेशन भी दिला सकते हैं। और ये एक ऑफेंसिव जो इकोनॉमिक ऑफेंस है इसके अगेंस्ट जो है वो पुलिस में कंप्लेंट भी कर सकते हैं।
उसके तहत भी आता है। तो पुलिस भी सर इसमें क्या पुलिस लोगों की मदद कर सकती है? अक्सर ऐसा देखने में आता है, पुलिस कहती है कि हमारे तो मामला नहीं है। पुलिस में ये क्राइम कैसे बनता है? क्योंकि पुलिस तो कहती है कि हम सिर्फ जो क्राइम के तहत ऑफेंसेस होते हैं सिर्फ उन्हीं की एफआईआर दर्ज करते हैं।
नहीं, ये एक आ, हमारे पुलिस डिपार्टमेंट में इकोनॉमिक ऑफेंस विंग है जो इस तरह के मामलों को देखती है और वहाँ पे वो चाहें तो पर्चा दर्ज कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
हम्म। एफआईआर दी दर्ज करवाई जा सकती है, यानी एक किस्म से धोखाधड़ी है ये।
बिल्कुल बिल्कुल कराई जा सकते हैं। बिल्कुल, वहाँ पर होती हैं इस तरह की ऑलरेडी जो है अगर इस तरह ग्रैब करने की कोशिश की जा रही है तो पुलिस पर्चा दर्ज कर सकती है।
हम्म। सर, सवाल ये उठता है कि एक ही व्यक्ति का एक ही ECS जो कि लगभग हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ रुपये का है, पंद्रह सौ रुपये की ECS के लिए महीने के अंदर पंद्रह बार उसकी इंस्टॉलमेंट लगा दी जाती है, दस बार लगा दी जाती है, पांच बार लगा दी जाती है। क्या यानी ऐसी कंपनियों के ऊपर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? क्या उन बैंक्स के ऊपर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए जिनके कस्टमर के साथ ऐसा हो रहा है? बैंक की क्या जिम्मेवारी है?
नहीं, ये होनी चाहिए। जिस बैंक की लगातार ECS या चेक्स बाउंस होते हैं, कस्टमर को वो खुद भी इंटीमेट कर देते हैं कि आप का जो है चेक है वो बाउंस हो रहा है या ECS बार बार एक ही बाउंस होने लग रही है, आप इसमें पैसा जमा कराओ या ECS को स्टॉप कराओ।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अभी क्या है कि मॉनेटरी वैल्यू को देखते हुए जो एनबीएफसी कंपनीज़ हैं वो इस तरह का एक शिकार नेक्सस तैयार कर दिया इन्होंने, ताकि वो जितनी बार इसको हिट करेंगे ECS को और वो सर्विस चार्ज के नाम पे या बाउंस चार्जेस के नाम पे अपना रिवेन्यू रिवेन्यू जनरेट कर रहे हैं।
हम्म। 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 उतनी ही वसूली कर सकते हैं, रेवेन्यू जनरेट करते हैं। ये बहुत बड़ी बात है कि जो ऐसी कंपनियां हैं वो रेवेन्यू जनरेशन के लिए बार बार लगातार एक ही व्यक्ति की एक ही इंस्टॉलमेंट को बार बार लगाते हैं। जो भी लोग इस खबर को देख रहे हैं दोस्तों, इस खबर को शेयर करना मत भूलिएगा। हजारों लाखों लोगों के काम ये वीडियो आ सकता है, क्योंकि अभी तक लोगों को कानूनी रूप से पूरी जानकारी नहीं थी। हमने खुद जो Advocate Rajeev Sharma इनसे बात की थी कि इस तरह से जो लगातार लोगों के लोग इस तरह की ठगी का शिकार हो रहे हैं, आखिर कानूनी रूप से लॉ में वो किस तरह प्रोटेक्टेड है। सर एक सवाल और है, एक व्यक्ति ने एक सिग्नेचर करके दे दिया कि ठीक है आप मेरी ECS काट सकते हैं, कंपनियां नाजायज कर रही हैं, तो क्या उसका अधिकार खत्म हो जाता है, वो इस ECS को बंद नहीं करवा सकता?
नहीं करवा सकते हैं, वो अपने जो बैंक हैं वहाँ जाकर स्टॉप पेमेंट की तरह ही ECS स्टॉप करा सकते हैं, लेकिन इसके लिए उनको एक इंटीमेशन जो है अपनी Finance कम्पनी को या जो ECS क्रेडिटर होता है उसको इंटीमेट ज़रूर करना होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो बैंक भी कर सकता है और क्लाइंट भी कर सकता है, लेकिन ECS स्टॉप कराई जा सकती है सिर्फ अपने बैंक के द्वारा, एक एप्लीकेशन के द्वारा।
हम्म। सर Finance कम्पनी क्यों मानेगी? उसके Finance कम्पनी कही थी हम तो तेरे को अलाउ नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने तो धंधा बना रखा है, लाखों रुपया, करोड़ों रुपया, हजारों सैकड़ों करोड़ों रुपया इस तरह से ठगा जा रहा है।
सर यहाँ परमिशन की बात नहीं है, वहाँ इंटीमेशन की बात है। आपने नहीं नहीं, आपको सिर्फ इंटीमेशन देना है और अपने बैंक से उसको स्टॉप कराना है, आपकी ECS स्टॉप हो जाएगी।
परमिशन की जरूरत नहीं है। हम्म। और अगर और अगर बैंक मैनेजर भी कई बार बदमाशी करते हैं, चालाकी करते हैं, कह देते हैं ऐसा नहीं हो सकता, तो क्या उनको भी कानूनी रूप से पार्टी बनाया जा सकता है बीच में?
हाँ, पार्टी बनाया जा सकता है। ECS के ऊपर आरबीआई की स्पेशल गाइडलाइंस हैं, उसके अंदर बिल्कुल क्लियर कट लिखा हुआ है कि जो भी कस्टमर चाहे ECS को स्टॉप पेमेंट करा सकता है थ्रू अपने बैंक।
हम्म। हम्म। जी, तो अगर आपका बैंक आपको इनकार करता है, आप रिटर्न में बैंक को नोटिस दीजिए, उन्हें कहिए कि मैं आपको ये शिकायत दे रहा हूँ, एप्लीकेशन दे रहा हूँ, आवेदन कर रहा हूँ आपसे, आप मुझे रिटर्न में लिख के दीजिए कि मेरी ECS बंद होगी या नहीं होगी। क्योंकि अगर जिस कंपनी से आपने Finance करवाया, अगर आप उनकी पेमेंट नहीं देंगे तो जाहिर तौर पर सर वो नेगोशिएबल एक्ट 138 है, उसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए, क्योंकि ECS तो ऐसे कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो जानबूझकर ECS बंद करवा देंगे, उनको क्या बताना चाहेंगे अगर इस तरह से ECS बाउंस होती है तो क्या कार्रवाई वो जो Finance कम्पनी कर सकती है?
सर एक्चुअल में क्या है, जब ECS स्टॉप होगी तो एक ये डिस्प्यूट क्रिएट हो रहा है।
हम्म।
आप वन कंपनी जो है 138 के नोटिस भी दे सकती है, उनसे रिकवरी भी कर, रिकवरी सूट भी फाइल कर सकती है, लेकिन कस्टमर का ये राइट इन्फ्रेंज नहीं कर सकती कि वो उस अपना ECS स्टॉप ना करा पाए।
हम्म। हम्म। जी, यानी कि पैसे देना, किश्त भरना आपके लिए ज़रूरी है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आप ECS अपनी वापस ना लें। सर एक बात मैं और जानना चाहता हूँ, जैसे आपने अभी बात की रिकवरी की, कुछ लोगों के लगातार हमारे पास फ़ोन आ रहे हैं कि जो Finance कम्पनी है वो उनके ऊपर लगातार दबाव बना रही है। पुलिस के पास भी काफ़ी कंपनियों की शिकायत लगातार जा रही है। बजाज Finance के खिलाफ भी कुछ शिकायतें Karnal के अलग अलग थानों में जा रही हैं कि रिकवरी के नाम पर लोगों के ऊपर दबाव बनाया जा रहा है, लोगों को डराया जा रहा है। मेरे फ़ोन में कुछ रिकॉर्डिंग्स हैं जो लोगों ने मुझे भेजी हैं, यानी उनसे इस तरह से बात की जाती है कि अगर तूने ये पैसे ना दिए तो हम तेरा ये कर देंगे। ये कितना जायज़ है? कानूनी रूप में कस्टमर कितना प्रोटेक्टेड है इन सब चीज़ों को लेकर?
सर, किसी भी Finance कम्पनी, कोई भी Finance कम्पनी है, वो हार्ड रिकवरी नहीं करा सकती। अगर उसकी पेमेंट नहीं आती है तो उनको लीगल नोटिस दे सकती है। लीगली चैनल्स उनके लिए भी खुले हुए हैं और वो अपना लीगली प्रोसेस करेगी, लेकिन ये कोई हार्ड रिकवरी है या गुंडे भेजना है वो नहीं कर सकती।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये इलीगल है, ये बिल्कुल कम्प्लीटली इलीगल है।
और जो इस तरह से बदमाशी बातें करते हैं, बदमाश की तरह,
इनके खिलाफ पुलिस कंप्लेंट की जा सकती है,
और कोर्ट में भी अगर मान लो पुलिस सुनवाई नहीं करती तो कोर्ट में किस तरह की प्रोसीडिंग की जा सकती है?
क्रिमिनल कंप्लेंट फ़ाइल हो जाती है कोर्ट में,
तो कंपनी के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो सकती है।
बिल्कुल हो सकती है, कंपनी के खिलाफ भी और जो भी रिकवरी एजेंट आए हैं उनके खिलाफ भी आप जो है क्रिमिनल कंप्लेंट फ़ाइल कर सकते हैं।
सर, अभी जो आपने लगातार पीछे मामले देखे, पाँच छः एपिसोड चले, उन लोगों को, क्योंकि लोग खून के आंसू रो रहे हैं, कोई सुनवाई करने वाला नहीं है। हालांकि जो Karnal के सांसद हैं उन्होंने मुख्यमंत्री जी को, वित्त मंत्री जी को ज़रूर पत्र लिखा है, लेकिन आज भी कंपनियां सुधरने के लिए तैयार नहीं है। लोगों को आप क्या मैसेज देंगे अगर इस तरह, क्योंकि लोग Karnal से भी हैं, मैं अभी जो आपने हमें बताया था कि आप Karnal के लोगों के लिए एक अच्छी चीज़ लेकर आए हैं, आपको मैं बता दूं कि जो Karnal से अधिवक्ता हैं राजीव शर्मा, इन्होंने एक बड़ी और नई पहल की है, वो भी मैं आपको भी बताऊंगा। लेकिन इससे पहले मैं ये जानना चाहता हूं सर कि लोगों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे अगर इस तरह से वो ठगी का शिकार हो रहे हैं, लूटा जा रहा है, उन्हें बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है, यानी कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया कि मैं सुसाइड करने की नीयत पे पहुंच गया हूँ, क्या कुछ मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, आपने लोन लिया है, आपका ये लीगल राइट है और आपकी लीगल लाइबिलिटीज़ भी हैं, इसको पे करना है।
हम्म, जी।
लेकिन ये नहीं है कि आप इसके लिए एक्सप्लॉइट हों, आपको एक्सप्लॉइट होने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
यदि आपको कोई एक्सप्लॉइट करता है तो आपके पास लीगल राइट्स हैं, वो आप कोर्ट में जाके उनको परस्यू कर सकते हैं।
सर, आप अभी कंज्यूमर कोर्ट की बात कर रहे थे, लोग अक्सर डरते हैं कि मैं खर्चा मेरा ज़्यादा हो जाएगा, कंज्यूमर कोर्ट में क्या वकील का जाना ज़रूरी है? क्या हम अपना केस खुद प्रेजेंट नहीं कर सकते?
कंज्यूमर कोर्ट में खुद भी आप अपना केस प्रेजेंट कर सकते हो, उसमें वकील का जाना कोई ज़रूरी नहीं है।
जी।
लेकिन क्या है कि लीगली कुछ अड़चने होती हैं, इसलिए क्लाइंट जो है या कोई भी एप्लीकेंट है वो प्रेफर करता है कि हम वकील कर लें। लेकिन बिल्कुल वकील की सलाह ली जा सकती है ना, वहाँ पर कोई ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता है।
सलाह ली जा सकती है वकील की? हम्म।
और कंज्यूमर कोर्ट में फ्री फाइलिंग होती है।
फ्री फाइलिंग कितने लाख तक के क्लेम के लिए?
हाँ, उसके पहले तो एक लाख तक था, अभी रिसेंटली पाँच लाख तक का आया है कि इसे पाँच लाख तक फ्री ऑफ कॉस्ट करा गया है।
हम्म। जी।
और अभी तो जो फाइनेंशियल क्राइटेरिया है वो भी बढ़ाया गया है कंज्यूमर कोर्ट का, एक करोड़ तक का जो है डिस्ट्रिक्ट फॉर्म को ही दिया गया है।
जी। जी।
तो इसमें आप खुद भी परस्यू कर सकते हैं, लेकिन क्लाइंट्स जो हैं वो प्रेफर करते हैं कि एडवोकेट्स के थ्रू जाएं, तो वहाँ पर कोई ज़्यादा खर्चा नहीं है और आराम से, हाँ आराम से हो जाता है, कोई बड़ी बात नहीं।
जी। हम्म। हम्म। मिनिमम उस पर हो जाता है। सर कितने टाइम में इसका रिजल्ट आया था? लोग इस बात से भी डरते हैं कि हम अगर ये करेंगे तो कई साल लटकते रहेंगे, जबकि आजकल कहा जाता है कि कंज्यूमर कोर्ट कई महीनों में ही फैसला दे देता है।
ये तो प्रोसेस ऑफ कोर्ट है, it will take time.
जी।
हाँ, तो इस इसमें अभी कोई निश्चित तौर पे नहीं कह सकते कि इतने टाइम में आ जाएगा।
जी। आखिरी सर मैं अब उन लोगों को बताना चाहूँगा जो लोग Karnal से हैं, जो लोग Karnal से बाहर से हैं, मैं अभी ऊपर डिस्क्रिप्शन में जो Advocate Rajeev Sharma है Karnal से हैं, इनका नंबर भी आपको दूंगा। अगर आप लीगल तौर पर कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप उस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर कोई व्यक्ति कंज्यूमर कोर्ट में केस फाइल करना चाहता है तो Advocate Rajeev Sharma ने अभी हमसे जब बातचीत कर रहे थे तो उन्होंने बताया था कि मैं बिल्कुल मिनिमम, अगर कोई पे करना चाहेगा तो मैं मिनिमम खर्चे में उसकी पूरी फाइल तैयार करवा सकता हूं। अगर किसी की कैपेसिटी वो खर्चा करने की भी नहीं है तो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट भी उसकी फाइल कंज्यूमर कोर्ट में केस फाइल करने के लिए करवा सकता हूं। और अगर लीगल तौर पर कोई कोर्ट में केस फाइल करना चाहता है ऐसी किसी भी कंपनी के खिलाफ, तो बहुत मिनिमम चार्जेस में आप वकील साहब से संपर्क कर सकते हैं। आपको यानी इतना बड़ा अमाउंट देने की ज़रूरत नहीं है कि आपको ये सोचना पड़े कि नहीं अब न्याय महंगा हो गया। सर क्या कुछ कहना चाहेंगे? काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं क्योंकि इन कंपनियों से लोन, यानी ऐसा नहीं कि लाखों रुपए लोन है, हज़ारों रुपए लोन होता है, तो वकील को लोग पैसे देने से पहले सोचते हैं कि चलो इन्हीं को पैसे दे के पीछा छुड़वाओ, लेकिन बात यहाँ पर न्याय की है, कानून की है। क्या कुछ कहना चाहेंगे, कितने यानी कि कितने कम खर्चे में लोगों को आप राहत देने वाले हैं?
ऐसा है कि ये छोटे छोटे लोग हैं, छोटे छोटे लोन लेते हैं। बहुत से लोग तो ऐसे हैं पाँच पाँच दस दस हज़ार के ही लोन लेते हैं, जिसकी किस्तें ही हज़ार हज़ार रुपये होती हैं।
जी।
और ज़्यादातर ये देखा जाता है कि फिफ्टी परसेंट किस्तें तो पे ही हो जाती हैं, जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं वो फिफ्टी परसेंट के बाद आती हैं।
हम्म। खासकर लॉकडाउन में आ रही है।
बिल्कुल लॉकडाउन में आ रही हैं।
जी।
तो यहाँ पर मैटर ये नहीं है कि कितना एक्सपेंस है, मैटर है कि आपका लीगल राइट है और आपको अपने लीगल राइट को परस्यू करना चाहिए।
हम्म। जी।
और इस लीगल राइट को अवेल करने के लिए मुझे नहीं लगता कि किसी को ये लगे कि भाई हमारे पास पैसा नहीं है और हम पैसे की वजह से एक्सप्लॉइट नहीं होना चाहिए। एक्सप्लॉइट से बचने के लिए उसको लीगल परस्यू ज़रूर करना चाहिए।
तो कम से कम खर्चे में आप लोगों की मदद करना चाहेंगे जो लोग आपसे संपर्क करें, जिनकी कैपेसिटी होगी वो तो जुड़ ही जाएंगे, जिनकी कैपेसिटी नहीं है उनको क्या कुछ राहत देंगे?
कोई बात नहीं, जो लोग हमसे संपर्क करेंगे as per according to case हम उनको फाइल कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं।
हम्म। तो यानी आप मिनिमम, मैं आपको बता दूं कि जो Advocate Rajeev Sharma, काफ़ी बड़े बड़े केस इन्होंने आज तक यानी कि परस्यू की हैं, कोर्ट्स में चल रहे हैं और इनकी भी अलग जो क्राइम के केसेस हैं उसमें अलग से स्पेशलिटी मानी जाती है। और उन्होंने कहा है कि अगर कोई गरीब तबके का व्यक्ति भी मुझसे संपर्क करता है तो जो मदद मुझसे हो पाएगी मैं उसकी जितनी भी एप्लीकेशंस होंगी उन सबको परस्यू करके कि किस तरह के वो केसेस लगातार आ रहे हैं उसी हिसाब से उनकी प्रोसीडिंग की जाएगी। इसलिए आपको ये भी घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हमारा बहुत ज़्यादा खर्चा होगा, जो मिनिमम खर्चा होगा उतने में जो एडवोकेट साहब हैं वो आपको अपनी सर्विसेज देंगे। अगर आप कंज्यूमर कोर्ट में केस फाइल करना चाहते हैं, खुद लड़ना चाहते हैं, तो आपकी फाइल बनवाने में भी आपकी मदद कर सकते हैं। अगर आप एडवोकेट के थ्रू जाना चाहते हैं ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन सवाल यहाँ पर नियम कायदे और कानून का है। सवाल ये है कि कोई आपको कैसे लूट सकता है, कैसे कोई लॉ के अगेंस्ट जा सकता है। सर आखिरी मेरा सवाल है कि क्या कोई गवर्नमेंट की ऐसी गाइडलाइन भी कि ECS लगाई कितनी बार जा सकती, कल को कोई कंपनी चैलेंज कर दीजिए इतनी बार का तो राइट था मेरे पास।
ऐसा है, आरबीआई ने जब ECS बनाया तो जो नंबर ऑफ हिट की है उसके ऊपर कोई गाइडलाइंस ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
इसी को लेकर जो है ये एनबीएफसीज और जितनी भी फाइनेंशियल कंपनीज हैं वो इसका फ़ायदा उठाकर इसको कई बार हिट कर देती हैं।
तो कानूनी रूप से तो ये चैलेंजेबल भी हो गया इस हिसाब से।
हाँ, ये सोशली भी है और एक हमें ये देखते हुए कि भाई जो गरीब आदमी है और गरीब आदमी को आप कितना निचोड़ोगे।
हम्म।
आप तो ये लोग क्या करते हैं कि सिर्फ एक रिवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, उसके ऊपर पेनल्टी चार्ज कर रहे हैं।
हम्म। जीरो परसेंट के नाम पर धोखा है किस्म से।
बिल्कुल धोखा है। ये परसुएशन करते हैं कि हम जीरो परसेंट पे देंगे, पर वो जीरो परसेंट एक्चुअल में नहीं होता, ये चार्जेबल होता है और चार्ज लगाते हैं।
हम्म। हम्म।
एक किस्त बाउंस होने के बाद तो पीनल चार्ज भी इंटरेस्ट पीनल इंटरेस्ट भी चार्ज कर रहे होते हैं ये लोग।
तो कितना चार्ज कर सकते हैं सर ये इस तरह से? इसकी भी कोई गाइडलाइन होगी कि इससे ज़्यादा आप चार्ज नहीं कर सकते?
जो क्रेडिटर बैंक है वो केवल repo rate plus two percent extra charge कर सकता है।
और रेपो रेट तो बहुत कम होता है, शायद चार पाँच परसेंट चल रहा है आजकल तो।
हाँ, ये रेपो रेट जो है बिलोंग्स टू बैंकिंग के लिए होता है, लेकिन हाँ मिनिमम होता है।
मिनिमम होता है ये तो प्लस टू परसेंट, इससे ऊपर की पेनल्टी नहीं लग सकती।
हाँ, ये लेकिन लेकिन ये बैंक को लगती है, लेकिन जो क्लाइंट है, क्लाइंट के ऊपर जो चार्ज लगता है वो bank according to his rules regulation वो लगा सकता है।
हम्म। तो आपने देखा कि ये बहुत महत्वपूर्ण बड़ी जानकारी है। मैं आपको बता दूं कि सबसे पहली बात, जो आपके चेक, जो आपके ECS एक ही दिन में कई कई बार लगाए जाते हैं या एक ही महीने में कई कई बार लगाए जाते हैं, कानूनी रूप से ये गलत है। अगर एक बार, दो बार, इससे ज़्यादा बार बाउंसिंग होती है तो N A thirty eight, one thirty eight के तहत कार्रवाई की जा सकती है। बैंक किसी के ऊपर इस तरह से लगातार बार बार ECS नहीं लगा सकता। जो आपका बैंक है उसकी भी ये जिम्मेवारी है कि अगर तीन बार से ज़्यादा ECS आपका बाउंस होता है तो वो आपको इन्फॉर्म करे, आपसे पूछे कि आखिर तीन बार ECS लगने के बाद क्यों आप पैसा डिपॉजिट नहीं करवा पाए। उस बैंक की भी उतनी ही जिम्मेदारी है। लेकिन यहाँ पर खेल है नेक्सस का। जो बैंक है वो अलग से चार्ज कर रहा है, जो एनबीएफसी कंपनी है वो अलग से चार्ज कर रही है, और दोनों मिलकर लूट किसे रहे हैं? आपको लूट रहे हैं, उन गरीब लोगों को लूट रहे हैं जिनके पास किश्त अदा करने के लिए पैसे नहीं है, लेकिन चेक बाउंस के नाम पर, ECS बाउंस के नाम पर उन्हें लगातार लूटा जा रहा है। और मैं तब तक जब तक इसके ऊपर कोई ठोस कार्रवाई नहीं होती, जब तक कोई ठोस फैसला नहीं आता, तब तक ये लड़ाई जारी रहेगी। ये लड़ाई मेरी नहीं है दोस्तों, ये लड़ाई आपकी है, ये लड़ाई उन गरीबों की है जो इस समय खून के आंसू रोने के लिए मजबूर हैं। और ये एनबीएफसी कंपनीज, जिसमें लगभग वो सभी कंपनीज हैं जो लोगों की उस यानी कि गाड़ी कमाई को इस तरह से लूटने का काम कर रहे हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा जो केसेस आ रहे हैं वो बजाज Finance के आ रहे हैं। मेरे पास जितने भी अभी तक मामले आए सारे के सारे बजाज Finance से, यानी कहीं ना कहीं नियम कायदे कानून को ठेंगा दिखाया जा रहा है। कहीं ना कहीं ये बताने की कोशिश की जा रही है कि हमारा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, क्योंकि अगर Karnal के सांसद ये शिकायत वित्त मंत्री को करते हैं, Karnal के ये सांसद शिकायत मुख्यमंत्री को करते हैं, पुलिस में लगातार लोग शिकायतें फाइल कर रहे हैं, कोर्ट में भी कई मामले दर्ज हो चुके हैं, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं लोगों को लूटने का जो ये काम किया जा रहा है, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है कि आखिर क्यों सरकार इसके ऊपर शिकंजा नहीं कस पा रही। क्या इनकी कोई मजबूरी है या ये पूरे का पूरा जो नेक्सस है वो बहुत ज़रूरी है। आप सभी लोगों से अपील कि जो भी लोग इस खबर को देख रहे हैं, इस खबर को साथ के साथ शेयर ज़रूर करें। दोबारा फिर मिलेंगे किसी नए अपडेट के साथ, किसी नई हस्ती के साथ, जो इन मामलों के ऊपर बताएंगे कि किस तरह से जो ये कंपनीज है नेक्सस भी चला रही हैं और लोगों को लूटने का काम भी कर रही हैं। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं Aakarshan Uppal Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।
चिलचिलाती गर्मी में घर को बना दे शिमला जैसा कूल कूल। 60 डिग्री टेम्परेचर में भी रूम को करे चिल। एमस्टर्ड का doctor AC world's leading brand जो है आईएमए डॉक्टर द्वारा प्रमाणित। पीएम 2.5 फिल्टर के साथ हवा को करे साफ, मच्छरों को रखे रूम से दूर। आज ही अपने घर में एमस्टर्ड का डॉक्टर एसी लाएं और बीमारियों को भगाएं।